इधर कई दिनों से कोरोना संक्रमण के मामले एक बार फिर तेजी से बढ़ रहे हैं। केरल, महाराष्ट्र, कर्नाटक और तमिलनाडु समेत कई राज्यों में कोरोना मामलों में भारी उछाल देखने को मिल रहा है। कोरोना मरीजों की संख्या में इजाफा कोविड महामारी की तीसरी लहर का संकेत भी हो सकता है। वहीं भारत में कोरोना के नए मामलों की तुलना में कोविड मरीजों के ठीक होने की दर यानी रिकवरी रेट घट रहा है। केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक भारत में पिछले 24 घंटे में कोरोना के 45,000 से ज्यादा नए मामले सामने आए हैं, जबकि 35,000 से अधिक कोविड मरीज ठीक होकर रिकवर हुए हैं, जबकि 460 कोविड मरीजों की मौत हुई है। आपको बता दें कि देश में कोरोना के एक्टिव मामलों की संख्या में लगातार पांचवें दिन बढ़ोतरी हुई है। केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय के जारी आंकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटे में 460 कोरोना मरीजों की मौत के बाद मृतकों की संख्या बढ़कर चार लाख सैंतीस हजार आठ सौ तीस हो गई है। वहीं देश में एक्टिव मरीजों की संख्या बढ़कर तीन लाख अड़सठ हजार पाँच सौ अट्ठावन हो गई है। मरीज।